डोडा के लाल द्रमण इलाके में कल शाम सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ होती है। घात लगाकर आतंकी जो है वो जंगलों में बैठे हुए थे। आपको बता दें कि कठुआ और डोडा में लगातार एक के बाद एक हमले के बाद आतंकी जो हैं अपनी जगह बदल रहे हैं और बार बार अपनी प्रेजेंस भी दिखा रहे हैं। वो डोडा के घने जंगलों और कठुआ की ऊंची पहाड़ियों पर डेरा लगाए हुए हैं। आशु तस्वीरों में आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। इस समय हम Ground Zero पे हैं और Ground Zero पे आपको बता दें ये जो कच्चे मिट्टी के बने जो घर हैं, इन घरों की, ऐसे घरों की आतंकी जो है वो पनाह लेते हैं, क्योंकि इस समय इन ढोक में कच्चे जो मिट्टी के बने घर हैं, इस इलाके में ये जो जिनके घर हैं वो लोग कश्मीर में होते हैं। गर्मी के मौसम में अक्सर वो अपने जो जानवर है उनको लेके कश्मीर चले जाते हैं। खाली घरों का जो है वो सहारा लेते हैं आतंकी और ऐसे कच्चे मिट्टी के घरों में छुप कर लंबे समय तक वो अपना गुजर बसर कर रहे हैं और लगातार वो अपनी प्रेजेंस दिखा रहे हैं। तस्वीरों में आपको दिखा दें, हालांकि यहाँ से आगे जाने की अनुमति हमें नहीं मिल रही है। आशु, हम आपको यहाँ, आशु यहाँ से दिखाने की कोशिश करो कि किस तरीके से यहाँ पर बीच सड़क में सुरक्षा बलों ने अपनी गाड़ी से ये रास्ता बंद कर दिया है और यहाँ से आगे जाने की अनुमति नहीं है, क्योंकि इलाके में लगातार जो है वो गोलीबारी चल रही है। देर रात से ही ताबड़तोड़ फायरिंग हुई और सुबह सवेरे से ही जो है वो फिर से फायरिंग शुरू होगी। हालांकि बीती रात जब रात का अंधेरा हो जाता है तो Encounter करना बेहद मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी भारतीय सेना के जवानों और पुलिस के जो सुरक्षाकर्मी हैं उन्होंने इलाके को चारों तरफ से कॉर्डन किया था। तस्वीरों में आप देखिए किस तरीके से ये घने जंगल है और ये टॉप पे, बिल्कुल हम टॉप पे हैं और ये इतनी ऊंची पहाड़ी है कि यही पहाड़ियां उधमपुर और यही पहाड़ियां कठुआ के साथ मिलती हैं। इनका टॉप एक ही है और लगातार आतंकी जो है वो अलग अलग ग्रुपों में है और अलग अलग ग्रुप्स में रह के वो आपस में संपर्क में भी है, ये भी कहा जा रहा है।
जम्मू-कश्मीर के जिला डोडा के कोटी सजान लालद्रमन में एक बार फिर मिलिटेंट और सिक्योरिटी फोर्सेस के बीच कल देर रात Encounter शुरू हुआ था। फिलहाल इस Encounter में अभी तक कोई भी अपडेट सामने निकलकर नहीं आया, लेकिन फायरिंग जो है दोनों तरफ से बंद हो चुकी है। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये Ground Zero की विजुअल से News18 की टीम इस वक्त Ground Zero पर है और ये लाल द्रमन का एरिया है और इन्हीं जंगलों में इसके बैक साइड में Encounter कल रात तकरीबन आठ बजे हुआ था, जब सिक्योरिटी फोर्सेस को मिलिटेंटों की छुपने की information मिली थी और उस एरिया को पूरी तरह से कार्डन किया गया था। फिलहाल मैं आपको बता दूं यहाँ से आगे मीडिया को इजाज़त नहीं दी जा रही है इस Encounter को कवर करने के लिए, लेकिन News18 की टीम बिल्कुल Ground Zero पर है। और इस Encounter की अगर हम बात करेंगे जो अभी तक सामने आया है, कल देर रात ये Encounter जारी रहा, लेकिन फिलहाल अभी तक जो information आई है अभी तक दोनों तरफ से फायरिंग जो है वो रुकी हुई और इस एरिया को पूरी तरह से जो लाल द्रमन गादी कोटी का जो जंगली जो जंगल का एरिया है यानी फॉरेस्ट का एरिया है, इसे पूरी तरह से गार्डन में लिया गया है। और security forces SOG Jammu Kashmir police के जवान इन सभी एरियाज में तैनात है ताकि मिलिटेंट यहाँ से बच निकलने में कामयाब ना हो। News18 नेटवर्क के लिए सजान लाल द्रमन से आतिफ लोन।